नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल में तो आज का हमारे में टॉपिक है जो पुल्षों के अंदर जो एक घंजापन पाए जाता है जिसे हम बोलते हैं इंगलिश में में मिल पैटर्न पाडनेस तो उसके लिए जो हम आज आपके सामें लेकर आ रहे हैं वह सप्र स्वाउट द्हट ब्लॉकर प्लांट बेस्ट नेचरल हेर गोषफर मोटर यह जाटरी सप्लीमेंट लिया है तो इसके बारे में आपको बताएंगे कि इसके अंदर क्या होता है यह जो डियाश्ट ब्लेंड है इसके अंदर पॉंप्टिन शीट पाए जाते हैं सीटो श्री तो आज हम इसके बारे एक खोड़ा रेल में जानकर इप्राप्ट लेंगे कि यह जो इसके अंदर जो इसको डिखा गया है इसका पुरा रूप क्या है थीस्टी का मतलब होता है डाई हाइडो टेस्टोस्टिलों तो इसके लिए में हमारे बालों में क्या होती है अगर लिखा रहते हैं जैसे एक वोदा होता है उसकी जड़े जितनी ज्यादा गहरी होती है मजबूत होती है आदी तुभान से भी बचा रहता है ठीक उसी तरह अगर हेर फोली कल्द हमारे मजबूत है तो वह हर तरह की स्टूशन में सामना कर लेते हैं लेकिन जब वो कमज कर देते हैं जितना भी यह डाइडारोड टेस्टोर बनता है जो क्वाट रहे होता है उसको हमें क्या करना चांट्रोल करना है मता हमने डाइडारोड टेस्तों को जाड़ा नहीं बनने देना तो उसके लिए आपको यह जो सब्रौट का लियुर्श्ट ग्लोकर है जो एक न वो एक अलोपेथिक बैजसें है उसको भी काफी लंबे समय पिर तक हमें लेना पड़ता है यह एक सप्रावग में एक नैचुरल बनाया है इसकी खास विशेश्चता ही है कि कुछ नैचुरल जैसे की पॉंपकिन सीड वगरा इन कुछ नैचुरल चीजों को लेकर ऐसा बनाय जानते हैं इसका जो मुख्या कार्णिया है कि DHT जो है अपने आप स्काप रिसेप्टर से जुर जाता है और बालों की ग्रोथ में बादा उत्पन करता है जिससे बाद पगले शुग हो जाते हैं फिर दीरे कमजोर होका जहने शुग हो जाते हैं जड़ होता है अब हम जान यह एंड्रोजन उत्पन होता है क्योंकि DHT एस्ट्रोजन हार्मोन में कनवर्ट नहीं हो सकता इसलिए DHT एक प्योर एंड्रोजन है टेस्टोस्ट्रून हार्मोन जो मानवश्री में बनता है टेस्टोस्ट्रून हार्मोन को का कुछ हिस्सा 5-alpha-reductive enzyme के द्वारा DHT में बहुत बड़ा रोल होता है जैसे कि जो में अवाज में बारी पान आ जाना बोड़ी मसल्स की ग्रोफ होना दाड़ी मुच्छे बगारा अगर यह DHT लेवल की मात्रा ज्यादा हो जाए तो उसका सिर्के बालों पर बुरा प्रभाव परता है तो इसलिए हमें क्या करना जोर करने से रोकता है जिससे हेर फोलिकर शिरिंग हो जाते हैं और बालों की ग्रोफ रुक जाती है तो नेचर रिमाडी जैसे की ग्रीन टी वह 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 अच्छा काम करती है इसके अधर DHT ब्लोकर में तो इसकी अंदर जो pumpkin seed होती है वह एक बहुत ही best DHT ब्लोकर है काफ से हैं हेर ग्रोफ को इंप्रूव करता है pumpkin seed में vitamin C की भी बहुत चादा मात्रा होती है जिससे हेर ग्रोफ में अच्छी improvement होती है तो यह तो था इस पुरी जानकरी हमने इस प्रूट के बारे में दी इसका जो प्राइस है आपको बिखा जेते हैं इसका प्राइस है लाइवा इसके साथ अगर आपके हम एक और ब्रक के बारे में बिजा देते हैं जो कि है vitamin B12 support का एक natural product है इसकी price दिखा रखी है 499 और इसके जो ingredients है वह है wheat grass powder, moringa leaf powder, alpha leaf powder, green amla powder, beet root powder, stevia leaf powder, इसके सारे जो आपने जानती हो कि सारे natural ingredients है यह क्या है कि actually में अभी तक कोई भी भी बीट्व वैसे तो market में बहुत टेवर्ट में जाती है लोग एक natural ingredients इसके बहुत कम दिखाई देते हैं तो उन मेंसे यह एक support का एक बहुत है vitamin B12 है तो इसमें जो जैसे कि B12 क्या है एक B complex का ही इससा होता है इससे क्या होता है कुछ symptom जैसे कि physical, physiological, neurological disorder आने लगते है इसकी कमी से और हमा ब्लड की रहना, headache रहना, migraine, तो B12 जो करता है मारे RPS बनाने में, RBC बनाने में मदद करता है और यह hair fall मारा कम हो जाता है तो इसको मैं recommend करता हूं कि अगर आपको एक blood investigation कराते देख लीजे कि अगर आपके blood के अंदर B12 की मातरा 200-300 से कम पाई जाती है तो आप इसको अवश हमें साहत जल्दी चड़ जाता है, हमें cold बगर जल्दी हो जाता है, depression हो जाता है, anxiety हो जाती है और हमारे brain की health होती है, वह भी effect हो जाती है, हमारी नसें जो होती है वह कमजोर हो जाती है, तो यह जो B12 है, Supraught का एक natural source है, B12 का तो इसको भी 120 डेवर्स की packing है, तो इसको आप जाता है, आपको B12 की डमी आपके पूसाथ लग में हैं, तो इसको भी आप DHT ग्लोकर के साथ यूज का सकते हैं, अगर आपका B12 ठीग है तो आपको उसके बडस की यूज करने की इलोट में अब मैं आपको इसकी dose के बारे में बता देता हूँ कि जो सप्राउट DST blocker है इसको आपने शाम को खाने के एग हंटे के बाद जिली एक टेबल लेना है और अगर आपके ब्लड के अंदर B12P कमी पाई गई है तो B12P टेबल आप सुभे नाश्टे के बाद एक टेबल ले सकते हैं अगर ब्लड के अंदर ज्यादा कमी पाई गई है लिट पेंड करके कि इसका लेवल क्या है इसके लिए आप किसी डॉक्टर से भी प्रमर्श कर सकते हैं कि कि कितनी मातरा लेनी है अगर ज्यादा ब्लड के अंदर इसकी कमी आए तो इसको आप दो टाइम भी ले सकते हैं तो यह तो हो गया इसकी डॉस के बारे में अगर मान लीजिए आपका बीट नॉर्माल आता है तो आप जैसा कि मैंने आपको पहली पीछली वीडियो में बताया था जैसा कि हम देक रहे हैं कि हैलका चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बाल आइकॉन को प्रेस कर लें जिससे आपको आने वाली वीडियो की notification दिल जाएगी अगर आपको इस वीडियो के रिगारिंग कोई डाउट हो या पूछना हो को कमेंट करके पूछ सकते हैं इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यावाद सोस्ते हैं, मास्ते हैं